15 अप्रैल 1977 को मुंबई में पैदा हुई sakshi shivanand दिखने में जितनी खूबसूरत हैं, उतनी ही ब्रिलियंट स्टूडेंट भी रह चुकी हैं। साक्षी एमबीए कर चुकी हैं। चूँकि साक्षी को शुरू से ही फिल्मों में दिलचस्पी थी तो उन्होंने पढ़ाई के दौरान ही ऑडिशंस देना शुरू कर दिया। फिर साल उन्नीस सौ पचानवे में आई फिल्म जन्म कुंडली से साक्षी का बॉलीवुड करियर की शुरुआत हो गई। विनोद खन्ना, जितेंद्र, रीना रॉय, अनु अग्रवाल, परेश रावल और अनुपम खेर जैसे नामी कलाकारों वाली इस फिल्म में साक्षी ने मधु सोढ़ी का किरदार निभाया था। इस फिल्म में साक्षी के अपोजिट अभिनेता हरीश नजर आए थे। यूं तो ये फिल्म फ्लॉप साबित हुई थी, लेकिन साक्षी की तरफ ज़रूर सबका ध्यान गया था। इसी साल साक्षी अयूब खान के अपोजिट फिल्म संजय में दिखी। हालांकि इनकी दूसरी फिल्म संजय भी फ्लॉप रही, लेकिन अगले साल यानी उन्नीस सौ छियानवे में साक्षी दिखी इंद्रप्रथम नाम की एक मलयालम फिल्म में। इस फिल्म में साक्षी के हीरो थे ममूटी और ये फिल्म बढ़िया चली थी। इस फिल्म की कामयाबी ने साक्षी के लिए साउथ फिल्म इंडस्ट्री के द्वार खोल दिए। उन्होंने उस दौर में साउथ की कई बड़ी और हिट फिल्मों में काम किया। यूं तो इस दौरान साक्षी कुछ हिंदी फिल्मों में भी नजर आईं, लेकिन उनमें से एक भी फिल्म ऐसी नहीं थी जो हिंदी भाषी दर्शकों के मन मस्तिष्क पर किसी भी तरह का कोई प्रभाव छोड़ पाती। हिंदी बेल्ट के दर्शकों ने साक्षी को सबसे पहली दफ़ा नोटिस किया साल दो हज़ार में आई फिल्म क्रोध में। उस फिल्म में साक्षी सुनील शेट्टी की पांच बहनों में से एक सीमा बनी थी। यूं तो क्रोध भी असफल फिल्मों में शुमार की जाती है, लेकिन साक्षी का अभिनय ज़रूर काबिले तारीफ रहा। और फिर दो साल बाद यानी साल दो हज़ार दो में sakshi shivanand नजर आई फिल्म आपको पहले भी कहीं देखा है मैं, और ये फिल्म साक्षी के बॉलीवुड करियर का टर्निंग पॉइंट साबित हुई। यूं तो आपको पहले भी कहीं देखा है नाम की इस फिल्म को क्रिटिक्स की तरफ से कोई बढ़िया रिव्यूज़ नहीं मिले थे, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर वो फिल्म थोड़ा ठीक प्रदर्शन करने में कामयाब रही और इसी वजह से हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में प्रोड्यूसर्स साक्षी में दिलचस्पी दिखाने लगे। साक्षी ने कुछ फिल्में साइन भी की, लेकिन जल्द ही पता चला कि साक्षी ने जितनी भी फिल्में साइन की थी वो सब उन्होंने छोड़ दी और आज जो भी एडवांस उन्होंने प्रोड्यूसर से लिया था वो भी वापस लौटा दिया। उस वक्त किसी को पता नहीं चला कि साक्षी ने अचानक ये फैसला क्यों लिया। फिर कुछ साल बाद साक्षी का एक इंटरव्यू सामने आया जिसमें उन्होंने कुछ ऐसे खुलासे किए जो बेहद शॉकिंग थे।
उस इंटरव्यू में साक्षी ने बताया था कि वो कहाँ चली गई थी और क्यों उन्होंने बॉलीवुड फिल्मों में काम करना छोड़ दिया था। साल 2010 में दिए गए उस इंटरव्यू में sakshi shivanand ने बताया कि साल 2004 में उन्होंने एक ऐसी फिल्म साइन की थी जिसमें Underworld ने पैसा लगाया था। हालांकि साक्षी को इस बात की जरा भी भनक नहीं थी कि उस फिल्म का Underworld के साथ कोई कनेक्शन है। वो तो उस फिल्म की कुछ शूटिंग भी कर चुकी थी, लेकिन एक दिन साक्षी के फ़ोन पर दुबई से एक कॉल आई। पहले तो साक्षी को लगा कि शायद कोई मजाक कर रहा है, इसलिए उन्होंने उस कॉल पर ध्यान नहीं दिया। मगर जब एक दिन उसी फिल्म की शूटिंग के दौरान कुछ लोग साक्षी के पास आए और उन्होंने साक्षी से दुबई जाकर किसी से मिलने को कहा, तो उन्हें वही फ़ोन कॉल याद आ गया जो कुछ दिन पहले दुबई से उनके नंबर पर आया था। साक्षी को एहसास हुआ कि जो लोग उनसे मिलने आए थे वो Underworld के लोग थे और जिस आदमी से दुबई में जाकर मिलने का उन पर दबाव बनाया जा रहा था वो कोई Underworld डॉन था। उन्होंने फिल्म के डायरेक्टर से ये सारी बातें बताई, इस उम्मीद से कि शायद डायरेक्टर उसे बताए कि इस सिचुएशन को कैसे हैंडल करना है। लेकिन डायरेक्टर के ज़रिए उस दिन साक्षी को जो पता चला वो जानकर उनके पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक गई। इस फिल्म को बनाने में जितना भी पैसा लग रहा था वो सारा पैसा Underworld खर्च कर रहा था। उस डायरेक्टर ने भी साक्षी को दुबई जाकर डॉन से मिलने और उसकी ख्वाहिश पूरी करने की सलाह दी। उस घटना ने साक्षी को बुरी तरह से तोड़ कर रख दिया। उन्होंने लोगों से मिलना जुलना बंद कर दिया, अपना नंबर बदल लिया। वो एक ऐसा वक्त भी था जब साक्षी के माता-पिता दक्षिण अफ्रीका में थे और उनकी छोटी बहन शिल्पा आनंद भी हॉस्टल में रहकर पढ़ाई कर, यानी उस मुश्किल वक्त में साक्षी एकदम अकेली पड़ गई थी। वो हमेशा खुद को अपने घर में बंद रखती थी और अक्सर रोती रहती थी। धीरे-धीरे फिल्म इंडस्ट्री के लोगों ने मान लिया कि साक्षी ने शायद शादी कर ली है और फिल्मों में काम करना बंद कर दिया है। हालांकि साक्षी ने कुछ दक्षिण भारतीय फिल्मों में काम ज़रूर किया। 2007 में साक्षी गोविंदा के साथ जहाँ जाइएगा हमें पाइएगा नाम की फिल्म में भी दिखी थी और वो फिल्म भी उन्होंने इसलिए की थी क्योंकि एक तो वो गोविंदा को बहुत अच्छी तरह से जानती थी और दूसरा वो फिल्म शत्रुघ्न सिन्हा के भाई लखन ने प्रोड्यूस की थी। हालांकि वो फिल्म भी फ्लॉप साबित हुई थी। उस इंटरव्यू में साक्षी ने कहा था कि Underworld की गंदी नज़रों से खुद को बचाने के लिए उन्होंने अपना बॉलीवुड करियर खुद ही ख़त्म कर लिया। साउथ इंडस्ट्री में Underworld का असर नहीं था तो वो साउथ की फिल्मों में काम करने लगी।
लेकिन साक्षी कभी भी साउथ में अपने करियर से पूरी तरह संतुष्ट नहीं रही। बकौल साक्षी, अगर लड़की खूबसूरत दिखती है तो साउथ की फिल्म में उसे परफॉर्मेंस की ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी पड़ती। मुझे भी साउथ की कुछ ही फिल्मों में बढ़िया रोल मिले। ज़्यादातर मेरे ग्लैमर गर्ल वाले कैरेक्टर ही वहाँ प्ले किए। ये काफ़ी अजीब है, लेकिन ये भी सच है। साक्षी अब फिल्मों में कम काम करती हैं। साल 2016 में साक्षी ने कलेक्टर गारू से अपने हीरो रहे अभिनेता मोहन बाबू से शादी भी कर ली और अब वो सुखी पारिवारिक जीवन बिता रही हैं।